नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने YouTube channel HOTSPOT LEARNING पर। मैं प्रशांत वर्मा लेकर आज हूं microcontroller and embedded system MCQ part five. इससे पहले हम लोग microcontroller and embedded system MCQ part four तक डिस्कस कर चुके हैं, जो, जो कि इसी चैनल में microcontroller and embedded system के प्लेलिस्ट में अपलोड किया जा चुके हैं। अगर आप सभी ने उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में microcontroller and embedded system के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पर क्लिक करके आप उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। हर एक वीडियो में हम लोग पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ उन सभी वीडियो को जरूर देखें। हम आपसे प्रॉमिस करते हैं कि आपको उस, उस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे, तो प्लीज़ आप उन सभी वीडियो को जरूर देखें। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। ठीक, आज का जो हमारा वीडियो है एमसीक्यू part-5 है, तो हम चलते हैं, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो का जो पहला क्वेश्चन लिया गया है, पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, R T O S stand for, यानी कि आर टी ओ एस का मतलब क्या होता है। इसके जो ऑप्शन दिए, पहला ऑप्शन दिया रिलायबल टाइटली ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा ऑप्शन दिया रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, चौथा तीसरा ऑप्शन दिया गया है रिएक्टिव टाइटली ऑपरेटिंग सिस्टम, और तीसरा ऑप्शन दिया गया है रियल टाइम आउटपुट सिस्टम। जो तो, तो जो क्वेश्चन नंबर वन इसका जो राइट आंसर होगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। इससे पहले वाले वीडियो हम आपको बताए थे आर टी ओ एस का फुल फॉर्म क्या होता है, वही होता है real time operating system is right answer हो जाएगा। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा right answer, real time operating system. ठीक, I hope question number one clear होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, question number two. Next question, question number two दिया गया है, a program that responsible for this conversion is known as, यानी कि जो प्रोग्राम को कन्वर्ट करता है, यानी प्रोग्राम जो इस रूपांतरण के लिए जिम्मेदार होता है, किस किस रूप में जाना जाता है। प्रोग्राम जो हम असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम करते हैं उसको मशीन लैंग्वेज में जो कन्वर्ट करता है वो कौन कन्वर्ट करता है। तो पहला ऑप्शन दिया कंपाइलर, दूसरा ऑप्शन दिया असेंबलर, तीसरा ऑप्शन दिया गया इंटरप्रेटर, और चौथा ऑप्शन दिया इंटरप्ट्स। तो जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा answer number answer number B हो जाएगा असेंबलर। जो असेंबलर होता है, प्रोग्राम लैंग्वेज होती है, हम जिस लैंग्वेज प्रोग्राम करते हैं जिसे असेंबली लैंग्वेज बोलते हैं, उस असेंबली लैंग्वेज को वो कन्वर्ट करके मशीन लैंग्वेज सीपीयू को इंस्ट्रक्शन देता है और वो काम करवाता है। ठीक, तो जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा असेंबलर हो जाएगा, असेंबलर के द्वारा जो कन्वर्जन किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number three. Question number three क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर थ्री कहा गया है assembly language is often termed as, यानी असेंबली लैंग्वेज को भाषा अक्सर कहा जाता है। जो असेंबली लैंग्वेज होता है उसको क्या कहा जाता है, तो इसका ऑप्शन जो दिया गया लो लेवल लैंग्वेज, दूसरा ऑप्शन है मिडिल लेवल लैंग्वेज, तीसरा ऑप्शन दिया हाई लेवल लैंग्वेज, चौथा option none of the above. तो जो असेंबली लैंग्वेज था आपको पता होना चाहिए, जो मशीन की लैंग्वेज होती है, जो हम कंप्यूटर में लैंग्वेज यूज़ करते हैं, वो कई सारी कैटेगरी में डिवाइड हो, low level, middle level and high level. तो लो लेवल लैंग्वेज जैसे सी प्रोग्रामिंग हो जाती है, मिडिल लेवल में हमारा क्या आ जाता है, जैसे जावा या फिर पाइथन वाइथन आ जाता है, हाई लेवल में कुछ ऐसे ही लैंग्वेज आती हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा, लो लेवल लैंग्वेज, यानी कि जो असेंबली लैंग्वेज होती है वो भी एक लो लेवल लैंग्वेज ही होता है, जो उसको समझता है, ठीक। यानी कंप्यूटर जो समझता है वो लो लेवल लैंग्वेज होती है। कौन सी लैंग्वेज होती है? असेंबली लैंग्वेज जो यूज़ की जाती है हम लोग में, ठीक। क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर ए हो जाएगा, लो लेवल लैंग्वेज, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number four. Question number four क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया an instruction tells the CPU what to do, यानी कि एक निर्देश सीपीयू को बताता है कि उसे क्या करना है। बिल्कुल सही बात है, जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं वही सीपीयू को बताता है कि हमें क्या करना है। तो जो क्वेश्चन नंबर इसके जो ऑप्शन दिए गए, पहला ऑप्शन दिया ट्रू, दूसरा ऑप्शन दिया फाल्स, तीसरा ऑप्शन दिया can not can be true और फॉल्स, और तीसरा ऑप्शन can not be, यानी हम कुछ कह नहीं सकते। तो जो क्वेश्चन नंबर फोर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा कि जो इंस्ट्रक्शन होता है, जो इंस्ट्रक्शन हम देते हैं वो सीपीयू को सीधे इंटरेक्ट करता है कि आपको काम क्या करना है, ठीक। तो इसलिए जो स्टेटमेंट दिया गया वो सही है, इसलिए जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो उसका राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number five. Question number five क्या दिया है? The four ports P zero, P one, P two, P three each as pins, यानी कि P one, P zero, P one, P three में प्रत्येक पोर्ट में कितनी पिन होती हैं। तो इससे पहले जो हम आपको पिन डायग्राम या pin configuration का एक वीडियो बताए थे उसमें आपको बताया थे कि हर एक पोर्ट में कितनी पिन होती हैं, ठीक। तो इसका जो ऑप्शन दिया गया पहले हम ऑप्शन को देख लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या है टू पिन, दूसरा ऑप्शन दिया फोर पिन, तीसरा पिन are दिया एट पिन और चौथा पे दिया गया ऑप्शन सोलह पिन। तो हम आपको बताए थे जो इसका हर एक पोर्ट में जो पिनों की संख्या होती है कितनी होती है, एट होती है। तो question number C is right answer हो जाएगा, eight pin is right answer हो जाएगा, ठीक। पिन डायग्राम जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं ये हम उस वीडियो में डिस्कस किए हैं जो हम पिन डायग्राम का किया pin configuration के नाम से वीडियो बनाया है, तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वो पिन डायग्राम का एक बार अगर वीडियो देख लिए तो उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है शायद आपके कंफर्म हो जाए, ठीक। तो जो P zero, P one, P two, P three दिया गया है इसमें हर एक पोर्ट में एट पिन होते हैं, ठीक, एट पिन होते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number six. Question number six क्या दिया गया है? Next number question number eight दिया गया है assembly language were developed to provide, यानी कि प्रदान करने के लिए असेंबली लैंग्वेज भाषा विकसित की गई। तो पहला ऑप्शन दिया है निमोनिक्स, दूसरा ऑप्शन दिया है सिंबल, तीसरा ऑप्शन दिया ए एंड बी, चौथा ऑप्शन दिया नन ऑफ the above. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर सी हो जाएगा बोथ ए एंड बी, यानी कि जो निमोनिक जो हमारा असेंबली लैंग्वेज होता है उसमें निमोनिक्स तथा सिंबल दोनों का यूज किया जाता है, ठीक। तो इस प्रकार से असेंबली लैंग्वेज के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, बोथ ए एंड बी, यानी कि निमोनिक्स भी यूज किया जाता है और सिंबल भी यूज किए जाते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number seven. Question number seven क्या दिया गया है? Next question question number seven दिया गया eight zero five one microcontroller has four register bank, यानी कि eight zero five one microcontroller चार रजिस्टर बैंक होते हैं। तो इसके ऑप्शन जो दिए गए पहला ऑप्शन यस, दूसरा ऑप्शन नो, तीसरा ऑप्शन दिया गया can be yes और नो, चौथा ऑप्शन दिया can not be से। तो जो क्वेश्चन नंबर सेवन दिया गया इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा यस, यानी कि जो यानी कि जो microcontroller eight zero five one होता है उसमें कितने रजिस्टर बैंक होते हैं, चार होते हैं। तो इस प्रकार जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन का एस हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक।
I hope question number seven आपका क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, question number eight. Question number eight क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर एट दिया गया है हमारा, क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया which port has eight pin, यानी कि बत्तीस से लेकर उनतालीस thirty two to thirty nine pin के बीच में कौन सा पोर्ट आता है? Port zero, port one, port two, port three. तो अगर आप वो वीडियो देखें तो आपको आंसर पता चल गया होगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा, पोर्ट वन होगा या पोर्ट टू होगा या पोर्ट थ्री होगा या पोर्ट जीरो होगा। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर ए हो जाएगा पोर्ट जीरो, क्योंकि जो हमारा eight zero five one microcontroller होता है, ऐसे हमारा eight zero five one pin होती है, तो हमारा पोर्ट वन पोर्ट जीरो यहाँ पे शुरू होता है, ठीक, ये पोर्ट जीरो होता है। तो यहाँ पे बत्तीस से लेकर उनतालीस पिन हमारी यहीं पे पाई जाती है, क्योंकि एक पिन हमारी यहाँ पे आएगी और चालीसवीं पिन हमारी यहाँ पे आएगी, तो बत्तीस से लेकर उनतालीस पिन यहीं पे आएगी और पोर्ट जीरो हमारा यहीं पे होता है, ठीक। तो पोर्ट जीरो ही हो जाएगा राइट आंसर, यानी क्वेश्चन नंबर जो एट है इसका राइट आंसर क्या होगा हमारा, आंसर नंबर ए हो जाएगा port zero is right answer. Port zero के अंदर कौन सी पिन आती है? पिन बत्तीस से लेकर उनतालीस तक पिन आती है पोर्ट जीरो के अंदर। इसमें कितनी पिन होती है? एट पिन होती है, हर एक पोर्ट में एट पिन होती है, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number nine. Question number nine क्या दिया? क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है port two is an eight bit port, यानी कि port two eight eight bit port है जिसके थ्रू कितनी पिन आती है? वन से लेके एट तक पिन आती हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो ऑप्शन दिया गया, पहला ऑप्शन ट्रू दिया गया, दूसरा ऑप्शन फॉल्स दिया, तीसरा option can not be true और फॉल्स, और चौथा ऑप्शन can not be safe. तो पोर्ट टू के अंतर्गत जो पिन आती है वो कौन सी आती है हमारी? इक्कीस से लेके अट्ठाईस पिन नंबर तक आते हैं, ठीक, इक्कीस यानी पोर्ट टू के अंतर्गत जो पिन आती है हमारी वो कितनी आती है? इक्कीस नंबर पिन से लेके अट्ठाईस नंबर पिन तक आती है। तो जो क्वेश्चन नंबर नाइन दिया इसका राइट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर बी हो जाएगा फॉल्स। दिया गया स्टेटमेंट क्या है? गलत है, क्योंकि जो हमारा पोर्ट टू होता है उसमें कितनी पिन आती हैं? इक्कीस लेके अट्ठाईस तक आती है। और जो क्वेश्चन बोल रहा है क्या बोल रहा है कि वन से एट पिन, तो वन से एट पिन जो आती है हमारी पोर्ट वन में आती है। पोर्ट वन में कितनी आती है? वन से लेके एट पिन तक आती है पोर्ट वन में, ठीक। तो आप एक अगर आप वो कॉन्फ़िगरेशन वाला वीडियो देखेंगे तो आपको ये सारे क्वेश्चन क्लियर हो रहे होंगे कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर बी हो जाएगा फॉल्स। क्या जो एट से ले वन से लेके एट पिन होती है पोर्ट वन के अंतर्गत आती है, और पोर्ट टू के अंतर्गत कौन सी पिन आती है? इक्कीस से लेके अट्ठाईस तक पिन आती है, ठीक। तो I hope question number nine clear होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं question number ten. Question number ten क्या दिया गया है? Which of the following is also an active low pin and it gets activated after applying a low pulse, यानी निम्न में से एक एक्टिव लो पिन भी है और लो पल्स लगने पर वो एक्टिव हो जाता है। इसके ऑप्शन जो दिए, पहला ऑप्शन दिया रीसेट यानी आर एस टी, दूसरा ऑप्शन दिया ई ए, तीसरा ऑप्शन दिया ए एल ई और चौथा ऑप्शन दिया पी एस ई एन, ठीक। तो जो क्वेश्चन नंबर दस का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर डी हो जाएगा P S E N. P S E pin जो हमारी होती है वो होती तो एक्टिव लो है, लेकिन हाँ लो डाटा पाके यानी लो सिग्नल पाके एक्टिव भी हो जाती है, इसलिए इसको लो एक्टिव लो पिन कहा गया, क्योंकि ये जब लो यानी कि जीरो जब सिग्नल इसको मिलता है तो एक्टिव हो जाती है, इसलिए इसका नाम ही कहा गया है active low pin. Active low pin का मतलब ही हो यही होता है जब उसको जीरो सिग्नल दिया यानी कि वन और जीरो होता है इसमें, जब उसको जीरो दिया तो एक्टिव हो जाएगा, और एक्टिव हाई पिन का मतलब होता है जब उसको वन दिया जाएगा तब वो एक्टिव हो जाएगी, ठीक।
अब आप लोग ये कमेंट करके बताइएगा जो पी एस ई एन होती है, P S E N pin number कितनी होती है, यानी किन, किस पिन नंबर पे ये पिन हमारी आती है, ठीक। आपको हम बता चुके हैं इससे पहले वाले वीडियो में, तो प्लीज़ आप कमेंट करके जरूर बताइए कि ये पिन किस नंबर पे आती है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, question number eleven. Question number eleven क्या दिया गया है, ए एल ई स्टैंड्स फॉर, यानी ए एल ई का मतलब क्या होता है। तो इसके ऑप्शन जो दिए, पहले आप एड्रेस लेंथ इनेबल, दूसरा ऑप्शन दिया एक्टिव लैच इनेबल, तीसरा ऑप्शन दिया एड्रेस लैच इनेबल और चौथा ऑप्शन दिया एक्टिव लेंथ इनेबल। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर सी हो जाएगा, address latch enable. A L E का फुल फॉर्म क्या होता है हमारा, address latch enable is right answer हो जाएगा, ठीक, क्वेश्चन नंबर इलेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, question number twelve. Question number twelve क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया गया in eight zero five one I O operators are done using ports and pins, यानी कि I O eight zero five one microcontroller में कितने पोर्ट्स होते हैं, उन पोर्ट्स में कितनी पिन होती हैं। तो इसका पहला ऑप्शन दिया टू पोर्ट्स बत्तीस पिन, और दूसरा ऑप्शन दिया गया है चार पोर्ट्स बत्तीस पिन, और तीसरा ऑप्शन दिया है टू पोर्ट्स चालीस पिन, और चौथा ऑप्शन दिया है चार पोर्ट्स चालीस पिन। तो आपको पता ही होगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर डी हो जाएगा क्या, चार पोर्ट होते हैं और चालीस पिन होते हैं। चार पोर्ट कौन से होते हैं, पी जीरो होता है, पी वन होता है, पी टू होता है एंड पी थ्री होते हैं। ये चार पोर्ट्स होते हैं हमारे किसमें, eight zero five one microcontroller में। और कितने पिन होती है, चालीस पिन होती है, ठीक, चालीस पिन होती है, चार पोर्ट होते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, answer number D is right answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, question number thirteen. Question number thirteen क्या दिया गया है हमारा, दिया क्या दिया गया, how many type of pipeline existing, यानी पाइपलाइन कितने प्रकार के होते हैं। तो इसका ऑप्शन जो दिया गया, पहला ऑप्शन दिया गया टू, दूसरा ऑप्शन दिया थ्री, तीसरा ऑप्शन दिया फोर, चौथा ऑप्शन दिया फाइव। तो जो पाइपलाइन होते हैं, पाइपलाइन कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर राइट हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर ए हो जाएगा, टू इज राइट आंसर. कौन कौन सी होती हैं, तो पहला पाइपलाइन जो हमारा होता है अर्थमेटिक पाइपलाइन होता है, और दूसरा जो हमारा इंस्ट्रक्शन पाइपलाइन होता है, ठीक। तो जो दो प्रकार के पाइपलाइन होते हैं कौन कौन से होते हैं, पहला हमारा अर्थमेटिक पाइपलाइन और दूसरा हमारा इंस्ट्रक्शन पाइपलाइन होता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर हमारा होगा आंसर नंबर ए होगा, right answer is right answer, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, question number fourteen. Question number fourteen क्या दिया गया है, which of the following is an advantage of pipeline, यानी निम्न में से कौन से पाइपलाइन के लाभ हैं। तो इसके ऑप्शन जो पहला ऑप्शन दिया गया है इंस्ट्रक्शन थ्रू आउट थ्रूपुट इंक्रीजिंग, दूसरा ऑप्शन है faster L U can be designed while pipeline is used, तीसरा ऑप्शन दिया pipeline increasing the overall perform of the C P U, तीसरा ऑप्शन दिया ऑल ऑफ द एबव, तो सॉरी चौथा ऑप्शन दिया गया ऑल ऑफ द एबव. तो जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर डी हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव, यानी कि पाइपलाइन का यूज़ करके, पाइपलाइन टेक्निक टेक्निक का यूज़ करके हम इंस्ट्रक्शन के इंस्ट्रक्शन को इंक्रीज कर सकते हैं, यानी इंस्ट्रक्शन के स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं। दूसरा यानी एल यू फास्टर डिजाइन करना पड़ेगा, यानी कि एल यू अच्छे से काम करना शुरू करें, यानी कि कम टाइम में वो इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करवा देगा। तीसरा पाइपलाइन से ओवरऑल जो परफॉर्म होता है सीपीयू का वो भी हमारा काम करने लगता है, यानी कि ओवरऑल जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का जो परफॉर्म होता है वो भी बेटर हो जाता है। तो इस प्रकार जो राइट आंसर हो जाएगा फोर्टीन का डी हो जाएगा right answer, all of the above is right answer होगा, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number fifteen. Question number fifteen क्या दिया गया है? क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया गया an offset to determined by the adding the combinational of address element, यानी कि निम्न निम्न में से यानी कि कितने पता तत्वों के किसी भी संयोजन को जोड़कर एक ऑफसेट निर्धारित किया जाता है। तो इसके ऑप्शन जो दिए गए, पहला ऑप्शन थ्री, दूसरा ऑप्शन दिया फोर, चौथा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन दिया गया फाइव, चौथा ऑप्शन दिया गया सिक्स। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा थ्री। थ्री ऑफसेट होते हैं, क्या क्या होते हैं, कौन कौन से? एक होता है डिस्प्लेसमेंट होता है, और दूसरा होता है बेस, और तीसरा होता है इंडेक्स, ठीक। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा आंसर नंबर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ए, यानी कि तीन तत्व, तीन पता द्वारा कौन से डिस्प्लेसमेंट, बेस एंड इंडेक्स, ठीक। यानी कि जो एड्रेस होते हैं, कितने एड्रेस होते हैं, तीन एड्रेस एलिमेंट होते हैं, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर ए हो जाएगा, ए थ्री is right answer हो जाएगा, ठीक। I hope question number fifteen आपका क्लियर होगा, हो गया होगा। आज के इस वीडियो लेक्चर का question number fifteen last question था। I hope आज के वीडियो के फिफ्टीन के फिफ्टीन क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही में अगर आपको इसकी पीडीएफ की आवश्यकता है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको पीडीएफ अवेलेबल करवा दिया जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही में अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि जितने दोस्त हमसे जुड़ सकें वो जुड़ जाएँ, ठीक। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।